आपको ये दिखना है कि ये जो सारे संख्याएं दिये गए हैं 0.32, 2.72, 12.8 और 14.4 इन सारे संख्याओं में सबसे छोटी संख्याओं दोस्तों कोन है? 0.32 दोस्तों कोन है? 0.32 तो आप SCF में एक बात ध्यान रखेंगे SCF दी गई संख्याओं में या तो सबसे छोटी हो सकती है या तो उससे भी छोटी हो सकती है इसका मतलब कि हमारा मान इन सब में से कोई भी SCF नहीं दे सकता है 0.32 ही दे सकता है तो देखें क्या 0.32 है ओप्सन में कहीं पर भी? दोस्तों कहीं पर भी नहीं है तो जब 0.32 कहीं भी option में नहीं है तो हम यह चेक करें कि 0.32 किसे कटने वाला जो option में दिया हुआ है तो वो है 0.16 यही हमारा SCF होगा